नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news24। आपको बता दें कि चौकीदारों का जिस तरह से मामला हमारे ek news24 पर लगातार चलती रही है, लेकिन एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है कि चौकीदारों के चेहरे पे अब खुशी की लहर दौड़ गई है। हालांकि चौकीदार काफी खुश है। आखिर केंद्र सरकार ने कुछ बड़ी मांगे पूरी कर दी है या क्या मामला है? आज हमारे साथ दो सहयोगी मौजूद है, विकास और मधुबाला। तो सबसे पहले जानते हैं, विकास, क्या बात है कि चौकीदार के चेहरे पे फिर से खुशी की लहर दिख रही है, दुख की नहीं बल्कि खुशी की। बताइए क्या बात है?
देखिए, हम बता दें कि कल ही हमने एक खबर चलाई थी जिसमें हमने कहा था कि चौकीदारों की मांग को अब पूरा किया जाएगा bihar में, और उसके लिए बीजेपी जो है अब कदम उठा रही है, राजद कदम उठा रही है।
जी। जी बिल्कुल।
लेकिन जब हम आज chirag paswan के कार्यालय पहुंचे थे, वहां से बड़ी जानकारी हमें मिलती है कि chirag paswan जो है chowkidar का मुद्दा को लेकर काफ़ी सीरियस है।
जी।
उनके प्रवक्ता ने हमें बड़ी जानकारी दी है, उनके प्रवक्ता को भी हम सुनाएंगे कि क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
लेकिन देखिए कि जो चौकीदार लगातार संघर्ष कर रहे थे, जो चौकीदार अपना घर को छोड़कर पटना के सड़कों पर सोने के लिए मजबूर थे इस बारिश के मौसम में, वो चौकीदार की चेहरे पर जो खुशी आई है उस खुशी को देखकर हम भी बहुत खुश हैं, क्योंकि वो चौकीदार लगातार संघर्ष कर रहे थे।
जी। जी बिल्कुल।
उनकी परेशानी, उसके आंखों का आंसू जो था वो हमें भी कचोट रहा था बार-बार कि क्या हो रहा है हमारे भाइयों के साथ में, क्या हो रहा है हमारे देश के चौकीदारों के साथ में। लेकिन अब उनके लिए बड़ी खुशखबरी आई है। chirag paswan के पार्टी की ओर से क्या कुछ जानकारी मिली है हम ये भी सुनवाएंगे। लेकिन देखिए जिस तरीके से संघर्ष काफी लंबा चला, संघर्ष में लाठियां भी खाए, डंडे भी खाए, और उसके बाद जाकर जब खुशी मिलती है, जब कामयाब होते हैं तो वो खुशी जो है ना दुगनी से तिगुनी और चारगुनी हो जाती है। तो उस वक्त जब, अ, चौकीदार जो भाई जो हैं जब ये खबर देखेंगे तो काफ़ी खुश हो जाएंगे।
जी।
जो ऐलान हुआ है काफ़ी बड़ा ऐलान हुआ है chirag paswan की ओर से, क्या कुछ ऐलान हुआ है उनकी पार्टी की ओर से हम ये भी बताएंगे। और Nitish kumar, वही Nitish kumar जिनकी पुलिस जो है चौकीदारों को भगा भगा कर पीट रही थी, वो Nitish kumar ने चौकीदारों के हक में बड़ा फैसला लिया है।
जी जी बिल्कुल।
फैसला भी हम सुनाएंगे कि क्या कुछ फैसला लिए हैं और चौकीदार अगला कदम क्या उठाने वाले हैं हम ये भी बताएंगे।
जी। जी।
लेकिन इस वक्त चौकीदारों में खुशी की लहर जो है वो दौड़ी हुई है। उनका परिवार जो उन्हें बार-बार कचोटता था, कहता था कि पटना जा रहे हैं, कुछ मिलने वाला नहीं है, तो इस बार जब वो पटना आए थे तो वो सफल रहा है।
हम्म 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 जी।
हालांकि अभी chirag paswan कैमरे के सामने नहीं कहे हैं, कुछ मीडिया चैनलों को कहे हैं जो उनके भरोसेमंद चैनल है उन्हें कहे हैं, उसमें से एक हम भी हैं।
जी।
बातचीत हुआ है, ऐलान होने वाला है, लेकिन उससे पहले ही हम बताने जा रहे हैं कि क्या कुछ ऐलान होने वाला है कि जो चौकीदार जो संघर्ष करते आ रहे हैं उनमें खुशी की लहर दौड़ जाए।
जी बिल्कुल। जी। जी मधुबाला, किस तरह से देख रही है आप, आप जिस तरह से चौकीदारों के मामलों को उठाती रही, जिस तरह से आप भी काफी कई बार भावुक हो गई थी, इस बार कैसा लग रहा है आपको जब आपके चौकीदार अब खुश नजर आ रहे हैं?
जी। हम्म। देखिए, सबसे बड़ी बात हो जाती है कि हमारे चौकीदार जो कि लगातार संघर्ष करते हुए नजर आ रहे थे, सड़क पे मार खाते हुए नजर आ रहे थे, वो, वो अपना घर छोड़कर सड़क पर रह रहे थे।
जी। जी बिल्कुल। जी।
रात कैसे उन लोगों की कट रही थी, यानी कि एक होता है ना कि रात का समय होता है, आप सुरक्षित महसूस नहीं करती हैं आप रोड पे, लेकिन वो लोग ऐसे इंसान कि अपना घर परिवार को छोड़ करके पटना की सड़कों पर रात काट रहे थे।
जी मधुबाला। जी।
क्यों? क्योंकि उनकी मांगे पूरी की जाए। हम लोग लगातार chirag paswan को लेकर के भी बोलते नजर आए हैं कि chirag paswan आप एक्टिव होइए, आप जागिए, आपका पासवान समाज आपका है, पासवान समाज का मांगे को पूरी कीजिए, इस पर आवाजें उठाइए।
जी।
देखिए आज chirag paswan भी काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से विकास ने कहा कि मैं गया वहां, वहां का माहौल देखने को मिला, काफी खुशखबरी निकल करके सामने आई है। सबसे बड़ा अगर अभी राहत वाली खबर है किसी के लिए तो वो है पासवान समाज के लिए, यानी कि वो लोग लगातार बेचारे अपने हक की लड़ाई की मांग कर रहे थे।
जी बिल्कुल।
हम लोग भावुक भी हो जा रहे थे क्योंकि देखिए जिस तरीके से वो लोग की जो जिंदगी हो गई थी, सड़क पे रहना, उन लोग के पास जेब में पैसे ना रहना, कितना बुरा लगता है जब देखिए कि अ, किसी के पास पैसे होते हैं वो मस्त खाते पीते हैं, जिंदगी काटते हैं।
बिल्कुल।
जिसके पास पैसे नहीं होते उनसे जाकर के पूछिए कि वो कैसे जिंदगी काटते हैं। वही पासवान समाज किस तरीके से जिंदगी काट रहे हैं, एक रोटी खा करके, दो रोटी खा कर, कभी कभी उन्हें खाना तक नहीं मिलती है क्योंकि वो परिवार से अपने दूर हैं, क्योंकि उनको अपना हक चाहिए।
बिल्कुल।
और वो हक को देखिए कि इतना आवाज उठाया गया, पासवान समाज पिटाने को पिटा गए, पूरा सड़क पे उन्हें पीटा गया, बेरहमी तरीके से पीटा गया, उनका हाथ पैर तक तोड़ दिया गया, सर फाड़ दिया गया, लेकिन फिर भी वो लोग डटे रह गए और अपनी मांग के लिए अभी भी वो काफी डटे हुए ही हैं क्योंकि उनकी मांग पूरी की जाए।
लड़ रहे हैं जी।
सरकार तक ये गुहार गई, सरकार तक ये आवाज गई और सरकार को भी अब देखिए कि झुकना पड़ा।
जी। बिल्कुल।
जहां तक लग रहा था कि इन लोगों का फैसला नहीं होने वाला है, इन लोगों का हक नहीं मिलने वाला, इन लोगों का हक मार लिया जाएगा, लेकिन इस बीच बड़ा खबर ये निकल करके सामने आ रहा है, राहत वाला खबर बोला जा सकता है कि बहुत ज्यादा ही खुशी की लहर दौड़ रही है, यानी कि पासवान समाज के लिए बहुत बड़ा खुशी का बात होने वाला है।
जी। जी।
आठ तारीख को उन्हें बुलाया गया है, बड़ा फैसला होने वाला है। ये भी आज हम लोगों के साथ साझा करेंगे।
जी। जी।
पहले आप विकास से जानकारी लीजिए।
जी। विकास जी, जैसा कि आप chirag paswan से मिले, क्या कुछ खबर आ रही है सामने, ये भी बताइए हमारे दर्शकों को।
देखिए दर्शकों को तो हम बताएंगे कि क्या कुछ वहाँ से मेन पॉइंट वाला जो जानकारी है वो मिला है, लेकिन आ, इस वक्त चौकीदार नेता से जब हमने फ़ोन पर जानकारी लिया तो वो अगला कदम क्या उठाने वाले हैं, आठ तारीख को जो बड़ा निर्णय होने वाला है उसमें चौकीदार संघ जो पटना पहुंचने वाले हैं, जो चौकीदार के नेता हैं जो पटना पहुंचने वाले हैं, वो क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं, किस तरीके से ek news24 को धन्यवाद कह रहे हैं, पहले आप उन्हें सुनिए, फिर हम आगे बताते हैं आपको कि क्या कुछ ऐलान होने वाला है, chirag paswan की पार्टी जो है वो क्या कुछ हमें जानकारी दी है।
जी जी। जी विकास। जी। बिल्कुल। जी। जी।
देखिए चौकीदार नेता इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पे हैं, विजय कुमार जी फोन लाइन पे हैं। विजय जी, क्या कुछ जानकारी मिल रही है? बीजेपी कार्यालय से सुनने में आ रहा है कि आप लोगों को फोन गया है, क्या कुछ बातें हो रही है?
जी जी बिल्कुल, वो लखिंदर पासवान जी हमें खुद फ़ोन करके उन्होंने बुलाया है, जो कि एस टी एस सी प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष भी है। तो उन्होंने मुझे पूरे डेलीगेशन के साथ आठ तारीख को उन्होंने ग्यारह से बारह बजे के बीच में मुझे मिलने के लिए बुलाया उन्होंने, और उन्होंने भरसक हम लोग को ये आश्वासन दिया कि उसी दिन अगर संभव हो तो Nitish kumar जी से और सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा से भी मिलवाएंगे वो।
देखिए, उस दिन अगर हम आठ तारीख का बात करें तो आठ तारीख को खुद bihar के उप मुख्यमंत्री जो हैं वो बीजेपी कार्यालय में उसी समय पर मौजूद होंगे, तो क्या यही कारण है कि उसी समय पे बुलाया गया है कि वहीं पे आप लोगों को उप मुख्यमंत्री से बैठक भी करवा दिया जाए?
जी जी जी, लखिंदर पासवान जी ने हमें पूरी आश्वस्त किया कि आप आइए, और उन्होंने ये भी कहा कि हमारी बात ये क्या कहते हैं उसको सम्राट चौधरी जी और विजय कुमार सिन्हा जी से बात हो चुकी है। उन्होंने एक सप्ताह का समय भी लिया था कि मुख्यमंत्री जी से हम ये बात रखेंगे, और वो एक हफ्ता जो आठ तारीख को जो है वो पूरा हो, मतलब पूरा होने जा रहा है। इसी लेकर के हम लोगों ने, हम लोगों को लखिंदर पासवान जी पूरे डेलीगेशन के साथ उन्होंने हम लोग के साथ बुलाया है, और उसी समय वार्ता होगी और संभव है उसी दिन के मुख्यमंत्री जी से भी हम लोग को मिलवाने का काम करेंगे।
मतलब एक बड़ी खुशखबरी कहें तो वो मिल रही है आठ तारीख को आप लोगों को।
जी बिल्कुल, अगर देखा जाए तो हम लोग आठ तारीख को बेहद बड़ा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं उस आठ तारीख को कि देखते हैं उस आठ तारीख को क्या हम लोगों को खुशी मिल पाती है।
बहुत बहुत धन्यवाद विजय कुमार जी पूरी जानकारी देने के लिए।
तो जैसा कि अभी आपने सुना उस ऑडियो में जो क्या बड़ी बातें थी, अब विकास क्या कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, हम आपको बता दें कि चौकीदार संघ आठ तारीख को बीजेपी दफ्तर पहुंचने वाले हैं, बीजेपी पटना कार्यालय पहुंचेंगे, वहां पर बड़ा ऐलान होगा।
जी। बिल्कुल।
वहां पे जो एस टी एस सी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनसे मुलाकात होने वाली है, वो सीएम के पास इन्हें ले जाने वाले हैं, यानी कि पहला दरवाजा जो है सीएम का वो खुलेगा चौकीदारों के लिए, और चौकीदार अपने सामने अपने मुखिया सुशासन की सरकार जो Nitish बाबू कहलाते हैं उनसे मिलने का काम करेंगे।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल जी।
लेकिन वहीं पर अब हम आपको बता दें कि इस मुद्दे को लेकर हम हमेशा से एक्टिव रहे हैं, हमेशा से एक्टिव रहेंगे। हम हमेशा से कहते हुए आ रहे हैं कि जब तक न्याय नहीं मिलेगा, जब तक इनकी हक नहीं मिलेगी, हम खबरें चलाते रहेंगे। इस मुद्दे को लेकर जब हम chirag paswan के पार्टी में पहुंचे, chirag paswan के पास पहुंचे, तो वहां से बड़ा खुलासा हुआ है। देखिए, वहां पर जो प्रवक्ता हैं, जो chirag paswan के सबसे करीबी माने जाते हैं, प्रवक्ता ने हमें जो जानकारी दी है, उस जानकारी सुनने के बाद जो अब हम कहने जा रहे हैं उसके बाद एक और खुशी की लहर चौकीदारों में उठेगी और उन लोग अब chirag paswan को अपना नेता जो मानते थे और विश्वास chirag paswan के लिए बन जाएगा उनकी।
जी।
देखिए, chirag paswan nitish kumar को मना लिए हैं, बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है।
जी।
बहुत जल्द ही nitish kumar ऐलान करने वाले हैं। जो भर्तियां शुरू हो गई थी, जो फॉर्म भरे जा चुके थे, उसे रद्द कर दिया गया है।
जी जी।
यानी कि भर्ती का जो प्रक्रिया था,
हम्म।
उसे रद्द कर दी गई।
जिसको लेकर चौकीदार समाज कह रही थी कि जल्द से जल्द इसे रोक लगाइए, रोक लगाइए, तो बड़ी जानकारी, बड़ी उपलब्धि अगर कहे चौकीदार समाज की तो निकलकर सामने आ रही है कि उस पर अब रोक लग गया है, यानी कि स्टे लग चुका है उस भर्ती पर।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अब वो भर्ती को जो है टाल दिया गया है, यानी कि पहली सफलता तो यहाँ पर चौकीदारों को मिल चुकी है।
जी। मिल गया।
मिल चुकी है, बिल्कुल।
अब दूसरी सफलता है उनका भत्ता। तीसरी सफलता मिलेगी कि जो नौकरी में आरक्षण रद्द हो रहा है उसे बरकरार करना, जिनका नौकरी में रहते हुए मृत्यु हो गया है उनके परिवार को नौकरी देना चौथी सफलता।
जी। बिल्कुल।
तो इन तमाम मुद्दों पर nitish kumar अभी सोच रहे हैं और चार से पांच दिनों का ही अगर अब हम बात कर ले तो बचा हुआ है जब बड़ा ऐलान nitish kumar करेंगे चौकीदारों को लेकर, chirag paswan करेंगे चौकीदारों को लेकर।
जी जी।
लेकिन chirag paswan के पार्टी के ओर से हम एक लौता चैनल है जिन्हें ये जानकारी दी गई है कि जो भर्ती प्रक्रिया थी उसे रोक ली गई है, अब उस पर स्टे लग चुका है।
जी।
यानी कि बड़ी कामयाबी यहाँ पर चौकीदार को मिला है, चौकीदार जो संघर्ष कर रहे थे उन्हें मिला है।
जी। जी जी। जी। मधुबाला जी, बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है, जिस तरह से विकास ने बताया कि ये खुशी का एक जिक्र था कि अब जो भर्ती हो रही थी उसे रोक दी गई, ये बहुत अच्छा फैसला है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
क्या कहना चाहेंगे आप? आप अपनी खुशी को कैसे व्यतीत करती हैं? जी।
देखिए, बहुत बड़ी जानकारी मिली है, बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है और ये हमारे सहयोगी विकास ने लाया है। ये इतना बड़ा खबर चौकीदारों के लिए सबसे बड़ा बात हो जाता है जो विकास ने आज कर दिखाया है।
जी।
तो बहुत बड़ा गर्व का बात होता है कि चौकीदारों को अब अपना हक का जो लड़ाई लड़ रहे थे वो लोग, अब उनका हक उनके हाथ में मिलने वाला है। यानी कि chirag paswan, chirag paswan और nitish kumar में छत्तीस के आंकड़े लगते थे। पहले लोग ऐसा कहते थे कि छत अनबन चलती थी, लेकिन अब वही chirag paswan और nitish kumar जब से एनडीए में शामिल हुए हैं, दोनों की अच्छी बन रही है, दोनों की दोस्ती देखने को मिल रही है और chirag paswan nitish kumar को मना लिए हैं।
जी बिल्कुल, पहले अनबन चलती थी। जी। जी।
क्योंकि जब आपके साथ जब आपका सरकार हो गया, जब नि-, chirag paswan अपनी सारी बातों को रखे वहां पर जाकर के, चौकीदारों की बात, बातों को रखे कि चौकीदार का अपना हक दिलवाइए, और ये बहुत बड़ा बात हो गया है जो आज खुलासा विकास ने किया है।
बिल्कुल। जी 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 मधुबाला। जी।
ये चौकीदारों के लिए खुशी की लहर है और चौकीदारों के लिए सबसे बड़ी खुशी यही है।
जी।
और चौकीदार लोग आज जैसे ही ये खबर देखेंगे बहुत ज्यादा ही उन्हें खुशी मिलने वाली है, क्योंकि जो आठ तारीख को जो उनके साथ जो फैसला होने वाला है वो देखना बेहद दिलचस्प है।
बिल्कुल।
और आपको यही बता दें कि मैं इस चीज़ को बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ, क्योंकि चौकीदारों का जो प्रॉब्लम चल रहा था, जो उन लोग इस तरीके का बेचारे लोग जो झेल रहे थे, आज इन लोगों का बात सामने आया है, इन लोगों का सोचा जा रहा है।
जी।
आठ तारीख को इन लोगों के लिए बड़ा फैसला भी होने वाला है और ये सबसे बड़ा खुशी का बात हो जाता है पासवान समाज के लिए। और पासवान समाज के लिए हम लोग लगातार ये खबरें चलाते रहेंगे जब तक उन्हें, देखिए आठ तारीख को भी हम ये नहीं कह सकते कि क्या कुछ फैसला होने वाला है, क्या बदल भी सकता है, कुछ भी हो सकता है।
जी।
लेकिन हाँ, जो खुशखबरी निकल करके सामने आ रही है वो देखना बेहद दिलचस्प है। लेकिन एक चीज और बता देते हैं कि जिस तरीके से हम लोग खबरें चला रहे हैं, अगर आठ तारीख को सारा कुछ अच्छा हो जाता है तो हम लोग यही कहेंगे कि भैया हम लोगों का बात सुना गया, उन लोगों तक पहुंचाया गया, सरकार हमारी बातों को सुनी और पासवान समाज को न्याय मिला, क्योंकि पासवान समाज को न्याय जरूरी हो गया था।
जी। जी।
देखिए प्रिया जी, हम आपको बता दें कि यहाँ पर आ, जो जानकारी दी गई chirag paswan की पार्टी की ओर से हमें आ, उन्हें हमें बताया गया कि chirag paswan और nitish kumar की गुपचुप तरीके से इस मुद्दे को लेकर बैठक हो गई।
विकास। जी।
बैठक हुई है, बिल्कुल।
किसी को कानो कान खबर तक नहीं लगा और chirag paswan nitish kumar से मिल लिए, चाहे वो फ़ोन के जरिए मिले हो इस मुद्दे पर या वीडियो कॉलिंग के जरिए मिले हो, लेकिन बैठक हो गई, इसकी जानकारी हमें दी गई है।
बिल्कुल।
और ये भी बताया गया है कि बैठक जो हुई है वो पॉजिटिव रही, यानी कि nitish kumar पॉजिटिव रहे उस बैठक में, रिस्पॉन्स पॉजिटिव आया है, यानी कि सीधा सीधा कि पॉजिटिव बात करना,
जी। रिस्पॉन्स पॉजिटिव आया, जी।
हम्म।
पॉजिटिव रिस्पॉन्स आना, यानी कि दरवाज़ा खुला है अब, और उस दरवाजे से बेहद जल्द अच्छी खबर आएगी जो हमारे चैनल के माध्यम से चौकीदार संघ तक भी जाएगी, देश दुनिया तक जाएगी।
जी। बिल्कुल। जी।
बिल्कुल।
लेकिन बड़ी खबर है, chirag paswan के पार्टी की ओर से बड़ी जानकारी दी गई है कि जो भर्ती प्रक्रिया चल रही थी उस पर रोक लगा दिया गया है चौकीदारों का, और उसके बाद में ये अगला कदम जो chirag paswan ने उठाया सीएम Nitish के साथ बैठक करके,
हम्म। बिल्कुल।
जी।
उस बैठक में सब कुछ पॉजिटिव रहा है, यानी कि जो खतरे की घंटी बज रही थी
हम्म।
जी।
बिल्कुल।
वो अब बंद हो चुकी है, ग्रीन सिग्नल आ गया है।
बिल्कुल।
अब उस ग्रीन सिग्नल से बस हरा भरा फूल भी बाहर आ जाए, खुशखबरी आ जाए।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जैसा कि अभी आपने हमारे दोनों सहयोगियों को सुना, विकास मधुबाला जिस तरह से जो खुशखबरी है, हालांकि हमारे भी चेहरे पे उसकी खुशी की लहर दौड़ चुकी है, जिस तरह से चौकीदारों की भर्ती पर रोक लगा दी गई है, कहीं ना कहीं हमारे चौकीदार आज चैन की नींद तो सो ही लेंगे।
बिल्कुल।
तो इसी तरह तमाम खबरों के लिए आप ek news 24 पर बने रहिएगा और तमाम मुद्दों को ध्यान से दीजिएगा। और रहा बात 8 अगस्त की, तो जो भी फैसले होंगे वो भी हम आपके बीच साझा करते रहेंगे। तब तक बने रहिएगा। अलविदा चाहते हैं, धन्यवाद।